कि नमस्कार रादे रादे जैसे किसना कैसे हो तो चलिए आज की जो उपीनी क्लास होने वालoser क्लास होगी काफी जांदार क्लास होगी आज हम जानने वाले हैं आपके संदी और संदी मैं भी कौन से संदी आपके विसर्ग संदी हम स्वरसंदी पड़ चुके हैं हम आपके वेंजन संदी पड़ चुके हैं उससे संबंदित कुछ mcqv हम कर चुके हैं आज किसकी बारी है आज बारी है आपके विसर्ग संदी की विसर्ग संदी जानेंगे कि विसर्ग संदी से किस-किस प्रकार के कुश्यन आने की संभावना है हर एक चीज के बारे में जानेंगे हर एक चीज सीखते हुए आगे चलेंगे तो फटा वर देसे सेशन को लाइक से एंड कमेंट करेंगे एक बार सभी लोग बच्चे बताएंगे क्या जो मेरी अवाज है प्रोपर तरीके से आपके आ रही है यह फिन ही आ रही चलिए शुरू करें अपने सेसन को आजी बही शुरू करते हैं चलिए तो जिया रिम्जिम सुकला जी हमारा से जुड़ चुकी है गुरु जी प्रणाम अच्छा प्रणाम सर्जी हाँ वह प्रणाम आपका बहुत द्वस्वागत है रिम जी च किसको कहते हैं हम सभी को पताए कि विसर्ग कि इसको कहा जाता है और यह चीच के लिए रोगई कौन से तीसरे चौथे और पांच वे इनको हम किस नाम से जानते हैं इनको हम अघोस के नाम से जानते हैं किसके नाम से जानते हैं अघोस के नाम से जानते हैं और साथ की साथ आपके यह रह लब यह रह लब और इनको हम किस नाम से जानते हैं इनको हम अंतेयस्त वेंजन के न सब्सक्राइब परवर्तित हो जाता है अमें लेकर अब कई सारे बच्चे कहेंगे सर हमने गुर संदी के अंतरगत पढ़ा था कि वहां पर आपकी एक ही मातरा आती थी और चूटे सुकला जी सुजाता अच्छा जी रिम्यम जी आप ये मेरा रिप्लाई नहीं दिया आपने मेरा रिप्लाई नहीं दिया अरे वही क्यों नहीं देंगे हम आपका रिप्लाई आपका भी स्वागता है क्लास में चली सभी बच्चों का स्वागता तुरू करें देखो हमने गु भी तो की मात्रा है यहाँ पर भी तो आपके कप्र दो a मत्रा के बाद या तो तीसरा चोथा पांच्वां हड़ रहे रहे यह रहे लिगर चोथा है तो यहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर आपके हमेशा विसर्ग संदी रहेगी, या फिर अंतेयस्त वेंजन भी रहे, ठीक है न, यह चीज के लिए रहो गई, देखो, अब देखो, यहाँ पर विसर्ग के बाद क्या है, छोटा A है, तब यह विसर्ग किस में परवर्तित हो गय चोटे A में परवर्तित हो गया, तो गुर संधी बिल्कुल अलग होती है, गुर संदी इससे बिल्कुल अलग है, लिकन मातरा दोनों में समान होती है, और अंतर क्या है? यहाँ पर मातरा के बाद आपके या तो अगोस वेंजन होगा, या फिर आपका अंतैस्त वेंजन मैं न रेज़ी पर मात्रा के बाद क्या है बाह थिया है यहां पर कौंसे संदी कि आपके दियोगी और यह नियम आपको पता न तो परक्षा में आपके समय बचाने में बहुत काम आएंगे चलिए जी आगे चला जाए जी सर जी सर बिलकूल अच्छा मैं जन संक्या अच्छा यह क्या है वही सचारी में जन सके अच्छा चलो जी आगे देखो क्वेश्च अब देखो इसी प्रिकार यहां पर कुछ और उधारण दिये गए देख होता है चलुश जबर का तीसरा में जन होता है जा भाई तीन दिया गया है यहां पर er यहां पर की मात्रा के बाद क्याugen है ड़े यह बी शहीं अब यहां पर मात्रा के बाद के बाद अच्छा जी यहां यहां देख ना यहां पर क्या है मात्रा के बाद है वा दो है यहां पर गोI वा हो जा हो या फिर आपके औंत्यस्त या यह या और ये फरक होता है गुण संधी में और आपके विसर्ग सडी में इसके कुछ और भी नियम है फिर वो नियम जानने के बाद हम चलेंगे सीधे mcq पर आगे चलो देखो नियम नम्मर दो देखना अगर विसर्ग के पहले आ और आ को छोड़ कर कोई और स्वर आ जाए और आपका ना आए और इसके अतरिक्त कोई और स्वर आ जाता है और बाद में क्या आए विसर्ग के विसर्ग के बाद में या तो अंतेयस्त वैंजन हो या फिर तीसरा चोथा और पांच्वाशन कंडिशन वही है देखो अगर आ और आ को छोड़ कर इसको छोड़ कर और विसर्ग के बाद में अगर तीसरा चोथा पांच्वाशन व परवरतित हो जाता है विसर्ग यह चीज के लिए रोगई चलिए कुछ उधारन समझते हैं जैसे ने जमा क्या है ने जमा आहार तो यह क्या होगा निराहार हो जाएगा क्या हो जाएगा निराहार अच्छा जी ने जमा आसा निरासा हो जाएगा तो विसर्ग के बाद यदि तीसरा चौता पांचमा वर्ड या पर अंतेयस्त वेंजन या पिर आपके छोटा आ और बड़ा आवी सामिल होता है यह कब है विसर्ग के बाद लेकिन पहले नहीं पहले देखो विसर्ग के यहाँ पर छोटी की मातरा है यहाँ पर भी छोटी की मातरा है अगर विसर्ग के प हाँ बिल्कूल चलिए आगे चलते हैं अब आगे देखना ये है नियम नंबर तीन क्या है देखना अगर विषर камें के पहले कोई भी स्वर हो क्या हो हो अगर के पहले आपका कोई भी स्वर होता है और विसेर्ग के बाद चे या चे या फिर से होता है तो यह जो विसर्ग होगा यह आपके से में परवर्तित हो जाएगा किसमें से में परवर्तित हो जाएगा जैसे देखो विसर्ग के बाद क्या है चे है तो यह जो विसर्ग होगा यह से में परवर्तित हो जाएगा किसमें से में विसर्ग के जैसे दू जमासासन दुसासन ने जमाचल निश्चल ने जमाचल निश्चल ठीक है यह चीज के लिए रोगी और इसी के आधार पर हम हग शाया जमाा च्छ निस्टव अभी पढ़ाएं नह मत आर निस्टार ने जमा सार निस्टव निस्टव आगे चलो आगे चलो भई देखो नियम नंबर 4 है आपके सामने नियम नंबर 4 क्या कहता है हम से अगर आपको यह नियम समझने आ तो हर एक mcq का आप चुन-चुन कर आंसर करोगे विसर्ग के बाद यदि ताया सा होता है तो विसर्ग का से बन जाता है क्या बन जाता है से बन जाता है जैसे देखो यहां पर भी हमने कुछ इसके उधारन देखे ते विसर्ग के बाद क्या है से है और ते है यहां पर जो व विसर्ग के बाद क्या आया है ताका प्रियोक किया है तो विसर्ग किसमें परवर्तित हो जाएगा सेमें परवर्तित हो जाएगा सेमें नमा जमाते नमस्ते ने जमा संतान ने संतान क्या होगा ने संतान होगा दो जमा साहस दुसाहस और दुसाहस आपका यूपी पुलिस में पूछा हुआ पूछा गया है हाँ जी भई मौक टेस्ट अमित कुमार जी कह रहे हैं मौक टेस्ट भी मौक टेस्ट भी आएगा बहुत जल्दी आने वाला है चलिए क्वेशन पांच देखना विसर्ग के पहले अगर ई और उ के बाद देखो विसर्ग के पहले क्या आ जाए ओख़ो की मातर आ जाए या फिर की मातर आ जाए लेकिन विसर्ग के बाद विसर्ग के बाद अगर आपका केख है टेठे पहले आ जाए देको यहां पर एक ध्यान देने वाली बात क्या है जी एक है कि हमने चैज। को छोड़ दिया है और टैठ है क्या टैठ है टैठ है को लिया है और हमने तैठ है को छोड़ दिया है फेलिया पैफ है को मतला हमने चैठ है को छोड़ दिया और हमने टैठ है को छोड़ सोरी तैठ है को छोड़ दिया तो यहां पर हमने लिया है कैखे लिया है टैठ है लिया ह है एक छोड़कर लिया है जो आपके सभी वर्ग होते हैं ना उनमें से एक छोड़कर लिया है मतलब के वर्ग के दोनों वर्ड लिये हैं ते वर्ग के दोनों वर्ड लिये हैं और पैवर्ग के दोनों वर्ड लिये हैं अगर यह आए ना तो यह किसमें परवर्तित हो जाता है है विसर्ग आपके सटकोड़ वाले सामें और सटकोड़ वाले साका उच्छारणिस्तान क्या होता है मूर्दा होता है क्या होता है मूर्दा तो यह सटकोड़ वाले सहमें में परवर्द रोजाता है जैसे देखना यहां पर प्रियुक्त की या कहा कै बात क्या है कै किसका प्रियुक्त हो हुआ चैकर यह विसर्ग जो होगा सहमें परवर्दित हो जाएगा रह जमा कलंक फल नि largest पल हो जाएगा इसी प्रकार से विसर्ण परवर्तित होता है और इसी प्रकार से आपके mcqv set करेगे हैं आगे चलो आगे चलते हैं देखो इसी प्रकार से नह जमा कپटerma de 평 विसर्ग क्या प्रियों हुआ है आपके कावर्ग कावर का पहला वेंजन प्रियों हुआ है कावर का पहला वेंजन प्रियों हुआ है तो यह जो विसर्ग होगा किसमें परवर्तित हो जाएगा सटकॉन वाले सामें इसी प्रकार यहां पर यह पावर का दूसरा वेंजन होता है तो यहा और नीचे वाले सब्द में भी विशर्ग सट कौन में परवर्तित हो रहा है आगे चलो वुश्यन अग नियम नंबर बाद कोई भिन्सवर आ जाए तब यह विसर्ग नहीं आएगा किसी में भी परवर्तित नहीं हो जाएगा इसका लोप हो जाएगा जैसे देखना देखो विसर्ग के बाद आपके छोटे ओ की मात्रा आई है विसर्ग के बाद छोटे ओ की मात्रा आई है तो यहां पर यह विस आने के बाद विसर्ग में कोई परवर्तन नहीं होता जैसे देखना अंतह जमा करण देखो विसर्ग के पहले क्या है छोटे आका प्रयोग है और बाद में विसर्ग के बाद क्या आया है का का प्रयोग हुआ है तो यहां पर विसर्ग में कोई परवर्तन नहीं होगा जैसा व गुरू जी को चरण इस पर सिवाय क्रियेशन जी आपका भी वद्दत स्वागत है चलिए तो यहां पर विसर्ग में कोई परवर्तन ही नहीं हुआ क्या नहीं हुआ कोई परवर्तन ही नहीं हुआ जैसा विसर्ग वहां ता वैसा ही विसर्ग यहां पर प्रेयों हो गया आगे condition क्या है विसर्ग से पहले किसकी मात्रा होनी चाहिए आकी मात्रा होनी चाहिए इसी प्रकार यहां पर बाद में किसकी मात्रा है देखो बाद में आपका के का प्रियोग हुआ है किसका प्रियोग हुआ है के का प्रियोग हुआ है तो यहां पर क्या होगा विसर्ग में कोई प आवर्ण का प्रिय हुआ है तो विसर्ग बिल्कुल सेम आएगा चलिए अंते जमा करण अंते करण यह सब चीछ के लिए रहे चलिए फिर हम चलते हैं अपने Imadah के उसनदी के नियम क्या होते हैं अब आपको समझने है एक और विसर्ग के पहलेaa को छोड कर कोई दूसरा स्वर आ आजाए और विसर्ग के बाद कुई दूसरा सरो तो यह हम पड़ चुके हैं तो क्या होगा विसर्ग में क्या हो जाता है रह हो जाता है और यह मुण पढ़ चुके हैं चलिए कि इसके कोछ उधारने ने जमा उपाये दो कि सबस्था इसे पहले क्या है एकि मात्रह और यहां पर किसे योग हो रहा है एक फिर होँ आजेए तो यह और में परवर्तित हो जाएगा निरुपाय पी-स नहीं समझ में आ रही है यह पूछाना कमेंट्वक्स फे देखना नींजवा चर निर्ज़र ने जमा जल निजल निर्ज़र ने जमा धन निरधन नी ने जमा गोड क्या हो जाएगा निर्गोड हो जाएगा और ने जमा विकार निर्विकार हो जाएगा क्वेशन पर चले चले वह क्वेशन पर चलते हैं वड़ा बड़ से तो चली क्वेशन पर मैं आपको लेकर चलता हूं तो पहले थोड़े से आसान से प्रिशनों पर चलते तो जी हां अमिद दारू पी कर आए हो क्या भई क्या हो गया सब मुस्क्रा मुर्जाए फूले अच्छा ही अमिद जी पढ़लो भई पढ़लो यार चले दुरासा सब्द का सही संदी विच्छित बताना है आपको क्वेशन अमर 16 में क्या होगा क्वेशन 16 का आंसर किस किस ने और सवर आता है और विच्छिक के बाद अगर आ आजाए तैसरा चौथा पांच्मां वर्ड आजाए यापर मचन आजाए तो विसर्ग किसमें परवर्थित कि में हो जाता है wordt हो जाता है देखो यहा पर देखना यहां पर इसका संहुतकर क्या हो गा एको विसर्ग के प हो जाएगा क्वेशनम Kṛṣṇa का सय उत्तर भी हो जाएगा यी ठीच केलिए किसकिस ने दिया है भी हावई बिलकुल बीव mash रही है चलिए अमजी कासल पासी भीक्षाइब आगे चलब कोश्र्म that नहें जमाक कलंग का सही संदी विच्छित क्या होगा सही संदी क्या होगी अब आपको बताना है देखो विसर्ग से पहले किसकी मात्रा है चुपी की मात्रा है और विसर्ग के बाद क्या है आपका का वर्ग का या तो पहला वेंजन आ जाए दूसरा वेंजन आ जाए या फिर आपके टे वर टे आजाए ठे आजाए पा आजाए फा आजाए तो यह जो विसर्ग होता है यह किसमें परवर्तित हो जाता है सटकोण वाले सामें और इसका उच्छा इस्थान होता है मूर्दा क्या होती है मूर्दा चलिए फटा पर्चे बताना है क्या होगा क्वेशन नमर है टेठ हैं पेफै है तो विसर के किसमें परवर्तित हो जाता है सट कोन में परवर्तित हो जाता है चलिए कॉशूनमर 17 अच्छा जी लॉकडाउन तो सूजाता जी कर रही है ये और सभाय क्रेसिंजी कर रहे हैं यह चलिए तो इसका जो उत्तर आ रहा है सही क्वेश्टन नमर्र 17 का क्या होगा निस्ट कलंग होगा बिल्कुल से उत्तर करें हो चलिए अब अब देखना यहां पर क्या है यहां पर आप कहोगे कि सर यहां पर भी तो आपके छोटे ओकी मात्रा है तब यहां भी तो गुर्ष संदी हो सकता है लेकिन गुर्ष संदी में हमने पढ़ा था गुर्ष संदी और विसर्ग संदी में अंतर कैसे करेंगे देखो यहां पर छोटे ओकी मात्रा के बाद क्या होगा या तो आपका या तो आपका प्रतेक वर का तीसरा चोथा और पांचवा वर्ड होगा अथवा छोटा आ या फिर बड़ा आ होगा या पिर आपके अनतेयस्त वेंजन होंगे क्या होंगे अनतेयस्त वेंजन मैंसे कोई एक होगा अगर ऐसे के बाद देखेना समझ जाना कि यहां पर विसर्ग संदी होगी क्या होगी विसर्ग संदी होगी देखना यहां पर छोटे कि मातरा के बाद एक अंतेयस तुमेंजन दिया गया है या क्या दिया गया या तो देख करी समझ जाना है कि यहां पर कौन देशन्दी होगी विसर्ग संधी होगी लेकर अब आपको बताना है कि इसका संधी विच्छेद क्या होगा क्वेश्च नमबर 18 का वड़ापर से उत् आपके इन में से कुछ भी हो सकता है तीसरा चोथा पांच्वावड हो सकता है अंतेयस तुमेंजन हो सकता है या फिर आपके छोटेया या फिर बड़ा आ हो सकता है तो देखो यहां पर विसर्ग से पहले ना है और ना में छोटेया की मातरा है और विसर्ग के बाद या का प्रियोग हुआ है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बिलकुल सी विकल्प हो जाएगा लिखास मरम इसे संधी और यूज विसरग संधीड ऑ आपको पेचानना इैं किस में आंपकी विसरग संधिया क्वेश्य सब्सक्राइब नमोर 19 थोड़ा सा अच्छा प्रिशन है फटाबर से बताना है क्या होगा चलिए निम लिखित में से विसर्ग संदीक किस्त में होगी फटाबर से बताना है कुश्चन 19 के बारे में बताना है आपको देखो क्या यहाँ यहां पर यहां पर आप के चोटे उड़ी मातरा में लेकिन इसके बाद में आतया चोथा अच्छा तो यहां पर क्या होगा फटापर से कमेंट बोक्स में बताना है और यहां पर क्या है यहां पर आपके बड़ी आकी मात्रा है यहां पर यहां पर दो नाप प्रियोग हुए है तो यहां पर कौन सी संधी होनी चाहिए वेंजन संधी होनी चाहिए अब आपको बताना किसा मैं विसर्ग सन्थी होगी फटापट से अपना इन कमेंड बाक्स में और महोदह में कौन सी संधिय परत और से कमेंड वॉक्स में उत्तर और चाहिए क्योंकि यह मैं पढ़ा चुकाऊं की महोदह चले चले फटावर से बताएंगे अच्छा देखो यह नियम हमने कहां पढ़ा था यह नियम हमने पढ़ा था आवई आजी देखो यह ने जमाधन क्या होगा निर्दन यहां पर क्या है वह यहां पर देखना विसर्ग के पहले आख को छोड़ कर कोई दूसरा स्वर आ जाए और विसर्ग के बाद अगर तीषरा चोथा हूथ पाच्छवा और उत्यर्एंजन उना तो सब्सकरी में परवर्तित हो जाता है वे में परवर्तित हो जाता यह नियम के लिए लितलए रही नियमों के अनुसार अगम थोड़े बहूत भी आपको नियम पता है ना तो अब ह में इसका संधी विच्चे औरह बनाने कमेंट आज़े प्रसान जी गुर्ट संदीग यृट्स क्या बाद है प्रसांच फीγन जी ने बिल्कुर से तर दिया екणल J सूरियो दया है किस प्रकार क्या संधी पिष्चे लोगा फॉटा करताना है और यह किस नियम के के अनुसार होता है चले फटाबर से बताओगे क्वश्यन वर बीस का सायुत्तर क्या होगा देखना लिए फटाबर से बताओगे क्वेशन में 20 कभी क्या दिया 20 कभी क्या दिया 20 कभी अच्छा देखो हम पढ़ क्या रहे हैं विसर्ग संदी तो यहां पर विसर्ग होना तो अनवार था क्या है विसर्ग होना तो अनवार था क्योंकि विसर्ग संदी के उधार देखना है यहां पर क्या आएग सूर्य जमा उदै क्या होगा सूर्य उदै होगा यह चीज किलियर है चलिए यह चीज किलियर है सभी को चलिए हाँ वह किलियर है देखो मैंने आपको बताया था अगर अगर आपके विसर्ग से पहले अगर विसर्ग से पहले क्या आ जाए अगर आपका विसर्ग से पहले या तो छोटे आकी मात्रा हो या पर बड़े आकी मात्रा हो या पर विसर्ग के बाद क्या हो तीसरा चौथा और पांचवां वर्ड हो या पर आपके अंतैस्त वेंजन हो या पर छोटे आप और बड़े आकी मात्रा हो यह अगर होता है ना तब वे जो विसर्ग होता है छोटे ओ में परवर्तित हो जाता है किसमें होता है छोटे लेकिन यहां पर क्या है यहां पर छोटा उ है क्या है छोटा उ है लेकिन लेकिन देखना यहां पर विसर्क के बाद किसका प्रय हुआ है छोटे उ का और यह भी एक इसी के अंतरगत नियम होता है लेकिन यह क्या होता है यह अपवाद में हम पढ़ते हैं किसमें पढ़ते हैं अपवाद में सूर्योदय में क्या है देखो वी आपका कुछ-कुछ अपवाद भी होते हैं उनको भी हमको सीख कर चलना पड़ता है क्या है सूर्योदय में कौन सी संदी होगी विसर्ग संदी होगी लेकिन हमने नियम जो पड़ा है या तो विसर्ग से पहले आपके छोटे आकी मात्रा हो या फिर बड़े आकी मात्रा हो या फिर विसर्ग के बाद क्या हो या तो अगोस वेंजन हो जैसे तीसरा चौथा पांचवां वर्ड हो जाए या फिर आपके अंतैस्त वेंजन हो जाए या फिर या फिर आपका छोटे आकी मात्रा हो और बड़े आकी मात्रा हो तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर भी आपका जो विसर्ग होता है, किसमें परवर्तित हो जाता है, O में, लेकिन ये भी आप याद रखोगे, अगर छोटा O भी आ जाए ना, तब भी कुछ-कुछ सब्दों के according ये अपवाद होते हैं, और अपवादों से जादा तर question ब संदी नहीं है, नहीं वाले सब्दों पर थोड़ा सा ध्यान देना है, किसमें नहीं होगी, चलिए वही, वड़ाबरते बताना है, किसमें आपके विसर्ग संदी नहीं है, चलिए, वड़ाबरते चापना है, comment box में, question 21 का संधर क्या होगा, चलिए, देखो, यहाँ पर किसक तो वे इंजन ध्यान रखने पड़ेंगे और आपके तीसरा चोथा पांचवा वर्ड ध्यान रखना पड़ेगा और साथ की साथ आपका छोटे आ और यह आते हैं तब वृष संदी हो जाएगी विसर्ग संदी विसन्दी हो जाएगी लेका因為 कल्फ सी में क्या है देखो यहां पर छोटी एकि मातरा प्रियोग है और चोटे एकि मातरा ठूटे उप कि मातरा और ँर्कास albums की संदी में आता है तो यह हमने हaimer पड़ा है घूर संधी के अंतरगत कि संधी के अंटर गट गूर संधी इंतरग तो तो सुझाताज तर चाही तो प्रिशन नमबर 21 का सहाई उत्र क्या होगा धि कल नंबर सी हो जाएगा क्या हो जाएगा विकल्प नमबर 6 का बिल्कुत से तो तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर हो जाएगा सी किसमें आपके विसर्क संदी नहीं है आपके महेस में कौन तरुक्त संधी का प्रयों होगा आगे चला जाए सूर्यों दे में गुड़ होगा सूर्यों दे में गुड़ होगा चलिए तो उस question को भी हम दे देखेंगे एक बार ध्यान से चलिए question number 22 का सही उत्तर अब आपको बताना है क्या सब्ध है हरिश्चन्द का सही संदी विच्षेद क्या शेमयों कि हुआ इसको एक बार छे और देख लिया जाएगा परिशान होने की जरूत नहीं है चलिए हगे चलते हएं कॉषियन नमेरवाइस के बारे में बताऊगे को स्वाइस कस उत्तर क्या होगा हरिस्वष्ण हरिस्द में सही संदी क्या होगा देखर विसर प quelqu jsutना परवर्वर्चित हो रहा है सहयं में किसमें ओर रहा है सीटी वाले सेह में और सीटी वाले सेका उच्चारन इस्तान क्या होता है तालू होता है क्या होता है तालू के द्वारा उच्चारित होता है यह भी चीज याद रखोगे चलिए तो हरिस्चंद्र में इसका सही संदी विच्छित क्या होगा फटावर से बताना है आपको देखो विसर्ग के यदी चे आता है चे आता है तो जो विसर्ग होता है किसमें प्रवर्तित हो जाता है सीटी बाले सामें चलिए कुशन में 22 का फटाबर से उत्तर बाज बताना है आपको सभी को Speaking, क्वेशन निम्हें 22 के bendu 22 की चलिएगए 22 कभी नियसे प्रिया जी कर रही है, 22 कभी सीमा जी भी और अमिट जी प्रशान सिंग जी भी बिल्कुला सच पर है है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा हरी हरी जमाचंद क्या हो जाएगा देखो विसर्ग के बाद क्या है यह तो चे का प्रियोग हो या पिर छे का प्रियोग हो तो विसर्ग किसमें है परवर्तित हो जाता है 달 सभी लोग का सभी से संधी विछित क्या होगा क्या सब्द है निरंतर सब्द का सए संधी विचgrow क्या होगा आप को बता में वर तरोर थे रे में किसमें हो रहा है रे में तो थोड़ा सा ध्यान से कहना चलिए देखो अगर विसर्ग के पहले आ और आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर आ जाए और विसर्ग के बाद अगर आ आ जाता है या फिर तीसरा चौथा पांच्वां वर्ड आ जाता है या पर अंतेयस्त वेंज देखो विसर्ग के बाद या तो छोटा बड़ा आ जाए या तो अंतैस्त विजल आ जाए या फिर आपके तीसरा चौता और पांचकों वरड आ जाए तो जिसमें परीरो फिंध से पुराज हो जाता है रहने में परीवर्टेत हो जाता है फॉर्टाद को जो होगा रह में परवर्तित हो जाएगा किसमें परवर्तित हो जाएगा रह में तो इसका सही रूप हो जाएगा निरंता ठीक है कोईशन नमर 24 देखो पुरुसकार क्या है एक सब्द पूछा है पुरुसकार सब्द का सही संदी विच्छेद बताना है अब देखो यहां पर विसर्ग किसमें परवर्तित हो रहा है से में किसमें परवर्तित हो रहा है से में थोड़ा सा ध्यान से करना है थोड़ा सा नियमों को एक बार अगर आपको नहीं पता है न तो इस पीडियाफ को पढ़ लेना यह जो क्लास की और 24 का सई उत्तर क्या हुगा दिखना अगर विसर्ग के बाद के बाद के आजाए лек है यह एक है आजाए यह एफ़र पय कैप है तो विसर्ग किस तो होता है आपके से में विसर्ग परवर्तित हो जाता है किसमें परवर्तित होता है से में चलिए देखिए वह फटावर्त बताना है चलिए सबसे पहले उत्तर अमिच जी का हाँ बिलकुल तो अमिच जी काफी सबसे पहले उत्तर करें बाकी सभी बच्चे भी सबसे पहले करें चलिए तो सभी के उत्तर ओल्म जमा पूर जमाकार को विसर्क है बारक किसका प्रवेश हुआ है 24 किस परवड्रतित होगा से में परवर्तित हो जाएगा आगे चलो देखने तोड़ा सा अच्छा पेस्ट disponis typos noir 25 में किया है दुर्गोरस upon the सभी का कमेंट बच्षेत क्या होगा जरोगर सब्गा सभी संदी के दहुंद रहे में और यह नियम हम पढ़ चुके है कि यह किसकिस आधार पर होता है वाहाएं पर से बताना है सभी को चले को क्वेशन हाफें पचीस होगा चालिए फटामार से बताना है कुशन हो 25 सच्छ और किना कोर्शन पाच्छीज का दिया सीमarchy कर आगे विसर्ग के बाद हाँ यह थोड़ा-स अच्छा पर minha थोड़ा से ध्यान से करना यदी विसर्ग के बाद टेट हो तब विसर्ग किसमें परवर्तित होता है और यह नियम हम पढ़ चुके है यदी विसर्ग के बाद टेट है का प्रयोग होता है तो विसर्ग आपके किसमें परवर्तित होता है फटा पर से बताना है कमेंट बोक्स म चलिए बिल्कुल से क्वेश्चन में 26 आपके सामने कोशन 26 के बारे में बताना है क्वेश्चन नमर 26 का सही उत्तर क्या होगा अभी तो पढ़कर आए कि विसर्ग किस अगर विसर्ग के बाद के खेख है आजाए या पर पैफ है आजाए तो विसर्ग किस अच्छा लेकिन सहमय परवर्तित होगा गई बैस पानी में सभी की गई बैस पानी में सभी सभी की चलिए मुझे पता था कि इस क्वेश्चन का आंसर और मुष्ट सभी क्या करोगे गलत करोगे तो देखना अगर विसर्ग से पहले ए और उ के बाद के खेटे ठेट है पैफ है आजाए तो से में परवर्तित हो जाता है किसमें यहाँ पर केम्टी संग्या ती देखना यहाँ सब्दम आपका बहुत्तर एकदम से सही हो सकता है अगर इसमें कहता अगर एकी मात्रा आ जाए या फिर उकी मात्रा आ जाए तब क्या होगा वही तब आपका से में परवर्तित हो जाता है लेकिन अभी क्या है अभी से भी होगा और सटकोड वाला से भी होगा देखो एक चीज़ हमेशा याद रगना सीटी वाले से का उच्छ नहीं दिए है सिर्प पूछ लिया है जैट हे के बाद शर है अगर बसक्र के बाद टेट है तो विसर्ग किसमे परवर्तित नहीं हो जाता है Show सभी है सबसे बिल्कुल सभी हाँ मेरा मेरा बहार है से अच्छा गई भैस पानी में नहीं इस वार आपकी भैस पानी में जाने से थोड़ा-थोड़ा बच गई क्योंकि यहां पर कंडिशन नहीं दी गई है दोनों ही उत्तर सही हएं चली विसर्ग के बाद अगर क्या है वई विसर्ग के बाद अगर केक है और पैफे आये तब विसर्ग का परवर्तन किसमे होगा देखो यह भी काफी अच्छा कोशन हो उसी से मिलता जुलता सवाल है उसी से मिलता जुलता सवाल है देखो अगर इसका आंसर आपको नहीं पता देखो अगर यहां पर सटकोन भी होता ना अगर यहां पर सटकोन भी होता तब भी आपको बताना है चलिए विसर्ग के बाद क्या है केक है और पेपह आए तो तब विसर्ग किसमें परवर्तित होगा कॉश्चिन नमर 27 का सयुत्तर क्या होगा चलिए तो कुश्चिन नमर 27 के बारे में बताना है कुश्चिन नमर 27 का सयुत्तर क्या होगा पत्थर को जोंक नहीं लगती हाँ जी बिलकुल जिसकी लाठी उसकी भैस हाँ बिलकुल प्रसांत भाई तो फड़ावर्च बताओगे कि विसर्ग के बाद अगर केखे आ जाए तो विसर्ग किसमें पढ़कर आए हैं हम एक नियम हम पढ़कर आये कौन सा वाला एक नियम हमने पढ़ा था यहीं कहीं पर था वैई देखे वई बिलकुल कि अगर विसर्ग के पूर्व अघर चोटा आ आ जाए और बड़ा आ अ आ जाए क्या आ जाए चोटा होनी चाहिए विसर्ग के पहले होना चाहिए छोटा आ क्या होना चाहिए छोटा आ और उस वाले प्रिश्ण में हमको कोई भी कंडीशन नहीं दी गई है मतलब इसका उत्तर क्या हो सकता है इसका उत्तर एक तो डीवी होगा क्या होगा एक तो डीवी होगा और एबी होगा क्य अगर मैं पूछता हूँ कि इसमें अगर विसर्ग से पहले छोटा और बड़ा आ जाए और विसर्ग के बाद क्या हो क्या हो क्या हो क्या हो और पैफ है आ जाए तब विसर्ग किसमें परवर्तित हो जाएगा आपके विसर्ग परवर्तित ही नहीं होगा विसर्ग परवर्तित हाज बिलकुल अच्छा आपको जोक लगेगा पक्का अरे बढ़े लो या पढ़े लो थोड़ा बहुत पढ़ने पर द्यान दो ठीक है ना यह नियम आपको बार-बार कोई नहीं बताएगा चली तो क्या है कुशन इसकार मर्सकता इसकाहोगा इसका उत्तर ईसकता है और सी बी चली कुशन mesela 28 देखना यहीं थोड़ा अच्छा फिसनु बन सकता है सबसे पहले देखते है कि इसमें कंडीशन क्या दी घई हह दी भी घई है यदि विसर्ग के पहले आसवर और आगे आधवा कोई आगोश्अ मेंगयर आ जाता है तब समें परवर्टित हो जाता है और यहां तो आपकी साहब साथ और यह ले तह सर्ग किसमें मतलग यह रहे में सि मताना है इमें अमित कुमार जी कर रहे हैं एमें हाजी वही तो जियन ही बच्चों ने उत्तर दिया गलत हो गया कर ये बार तो पता है ऊफल में परवर्वर्तित होगा पहलाई नियम क्या था पहला ही नियम यह था कि अगर आपके अगर विसर्ग के बाद अगर छोटा आ जाए बड़ा आ जाए या पिर कोई अघोस वेन जाए या फिर कोई अन्तेयस्त वैंजन आ जाए तब तब जो विसर्ग होगा तब जो विसर्ग होगा किसमें परवर्तित हो जाएगा आपके छोटे ओ में परवर्तित हो जाएगा लेकिन कंडिशन क्या होनी चाहिए विसर्ग से पहले या तो छोटा होना चाहिए या फिर आपका बड़ा होना चाहिए यह कंडिशन हो होनी चाहिए तो यह परवर्तित किसम हो जाएगा छोटे ओमें हमने गुर्ष संदी और विसर्ग संदी में इसी को लेकर तो अंतर बताया था कि अगर यहां पर आपके जैसे क्या है वही जैसे हमने कुछ उधारण भी करे थे तो वहां पर देखा था छोटे कि मात्रा के बाद अगर आपका अंत्यस्त मेंजन है या फिर आपका अगोस मेंजन है या पर छोटा और बड़ा है तो वहां पर क्या होगा विसर्ग संदी होगी यह बिल्कुल ओ आ जाएगा ओ आ जाएगा चलिए पर सारेम्यम सुकला जी का सही है की तरह अच्छा सब का जी था यह नियम कि यहाँ पर क्या है वह यड़दि आ और आके बाद वर्गों के तीसरे चौहते पांचमेंजन मतलब कि आपके अगोस्वन आ जाए और अंत्यस्त वेंजन आ जाएं तो जो विसर्ग का व में परवर्तन हो जाता है और गुर्शंदी में क्या होता है वहां पर व थोड़ा सा ध्यान देना है आगे चले आगे चलते हैं कुश्चन अमर 29 देखते हैं कुश्चन अमर 29 क्या कहां गया कुश्चन अमर 29 यह ने जमायोग थोड़ा सा ध्यान से करोगे क्या है ने जमायोग इस सब्द का सब्सक्राइब से बताना है आप सभी को ने जमायोग का न देखो हेलो हाई इन सभी का जमाना हो गया पुराना अच्छा मुझे लगता है कि आपके ना अभी संदी के डाउट क्लियर नहीं हुए थोड़े बहुत तो मैं क्या सोच रहा हूं कल कल आपके स्वर्च संदी और आपके विसर्ग संदी क्या है विसर्ग संदी इन तीनों से संदी आती है या फिर संदी आयादी संदी व्रदी संदी या फिर आपके धीर संदी इन सभी संदीयों को लेकर सभी प्रस्न आएंगे वेंजन संदी से सभी प्रस्न आएंगे विसर्ग संदी से सभी प्रस्न आएंगे अगर आपको ये पैक्टिस चाहिए तो कमेंट बॉक सब्सक्राइब कर लेनी चाहिए कल मैं प्लान कर रहा हूं कि कल आपके कल दुपेर 12 बज़े वाली क्लास में इसी क्लास में तो संदी के सभी के सभी जो भी हमने तीनों प्रकार की संदी पढ़ी है ना उनके बारे में एक एक बार फिर से पढ़ लिया जाए एंसी क्यू के माद्यम से ताकि एक बार फिर से चीजें पक्की हो जाए ठीके ना चलिए क्वेशन नमबर 29 का उत्तर बताना है चलिए निरोग यूं ही यूं ही सही है अच्छा वे बिलकुल बिलकुल इसमें कोई भी परवर्तन नहीं होगा इसका सही उत्तर क्या होगा क्वे क्वेशन 29 का निरोग हो जाएगा क्या हो जाएगा विसर्ग इसमें गायव हो जाएगा क्या अभी अभी बता चुका हूं अभी अभी पढ़ा कर आ रहा हूं तो अगर कोई बच्चा अभी जुड़ा है तो वो थोड़ा सा पीछे से वीडियो को देख सकता है कुश्यमर 30 देखना अटैकर का सथ संधी विष्छत क्या होगा देखाश यहां भी आफका विश्रग गायर होगा है यह हंभी आपका विष्छारग कै יवा इसका संधी विचक्त क्या होगा अपनमरμ those साबनाय कमेंड वाक्स नहीं जी बिल्कुल निरोग विल्कुल साहीय है बिल्कुल भेरफ सिंग्जी जूड़ चुके हैं उनका भी स्वागत है ज़ी तो अैव का सभी संधी बिच्छेद बताना है क्या होगा कुछन मद तीस की साय उत्तर का यहां पर क्या है इसका सहीतर क्या होगा अत्त्र जामा एभूगा अब यह सब कि सुनियम के अनुसार गाया हुगा है यह में बता चुका हूं चलिए को तीज का सेह उत्तर अचा मेरा प्रिया जी यह नहीं होगा यह नहीं होगा मिस्प्रिया जी अच्छा माफी चाहूंगा यह नहीं होगा प्रिया जी सोजाता जी बी अरे बीबी क्यों होगा बीबी क्यों होगा देखो यहां पर क्या है यहां पर आपके कि क्या दिया गया है अनुस्वार दिया गया है तो हमको कोई अपनी मर्जी से एड़ नहीं करना है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सी इसका विल्कुल सही बिल्कुल सी सुजाता जी का सही है सभी का बिल्कुल सही है आपको सटकॉण वाला से देखे सटकॉण वाला से देखे या फिर सब्दों के बीच में आपको सीटी वाला से देखे या फिर सब्दों के बीच में आपको ओकी मात्रा देखे और उसके बाद कोई अंतैस्ट वेंजन देखे या फिर कोई अगोस वेंजन देखे या फिर क्या पूछता है कोई सब्द दो जैसे यह सब्द दिया और पूछेगा उसमें कौं ती अग्या स्धी तो रारत होता है ना आदावाला वो देखे तब यह नियम होते हैं वहाँ पर कौन सी संधी होती है विसर्ग संधी होती है समय बचाने के लिए इन चीजों का प्रेयों होता है किया होगा यही पूछा जाता की समय कॉल झी संधी है जब एक सेंड में यहां कोशन Natal 31 का से अइतर ज्याइबंए गया होगा निय जमा पक्राप क्या अधर होगा अभी है के अनुसार होता है देखो विसर्ग से पहले किसकी मात्रा है चूटी की मात्रा है या चूटी की मात्रा हो अगर पै हो फै हो खै हो और टै हो ठै हो तो विसर्ग किसमें परवर्तित होता है विसर्ग आपका सह में परवर्तित हो जाता है किसमें सह में यह नियम हमको याद रख है अच्छा जी कोई बात नहीं चले जी तो फटापर से बताना है आपको कुशन 32 अब आपके सामने है भासकर क्या है भासकर देखो यह उसी नियम के अनुसार विसर्ग किसमें परवर्तित हुआ है से में परवर्तित हुआ है अगर पूछ लेता कि भासकर में कौन सी संदी है क्यों से संदी होगी अब यह किस नियम के अनुसार परवर्तित हुआ है विसर्ग साम है यह हमको समझना है अगर यह नियम थोड़े से भी हमको आ गयना यकीन मानना कि संदियों में आपका बहुत समय ब Rosa जाएगा और कल मैं इसके उपर एक पैक्तिस सैट लेकर आने वाला ह में आपके स्वार संदी से भी क्वेशन होंगे विसार के संदी से भी क्वेशन होने वाले हैं क्वेशन में 32 चलिए सी सी अच्छा जी बिल्कुल हास और वसो कर अच्छा रानी जी भाई देखो फाल तू बात है कमेंट में कोई भी नहीं करेगा पढ़ने आये हो पढ़ोगे चलि उस्वारे मताना कुश्ण 32 का सैटर क्या होगा 22 का दी अच्छा अमित कुमार जी कर रहे हैं 32 सब्दी 32 का सब्सक्राइब 32 इडि डिडिडी खळीड और कई लग एसए चले तो ये क्वेशन दीया में आज का आपका हूमबर्थ कल आपको यह घड से करका लकर आना है उस फटावर से बताना है कि कि यह किस नियम के अनुसार पर वर्थित होता है कल हम क्या करेंगे कल हम करेंगे आपके कल हम करेंगे सुरसंदी से कुछ tomorrow संदी से कुछ फिलाजख़ से में कल की केस TRAV में तो और चुल सभी को जुड़ना है कल सभी को अपने अपने एक-एक मित्र को ले कराना है लिव कल हम करेंगे फेस पांचों भाग के क्लास में तो कल सभी को जुड़ना है कल सभी को अपने-अपने एक-एक मित्र को लेकर आना कल हम करेंगे स्वर संदी व्यrites संदी कौन-कौन चीजट लिए हैं आपके व्यिंजन संदी के होंगे लगबग 70 mcq होंगे चलिए तो उनके माद्धियम से हम सॉल्ब करेंगे कल की क्लास में कल सभी को जुणना है सभी को आना है कल की क्लास में तब तक लिए नमस्कार रादे रादे जैसे किसना अपना ध्यान लगना महिला बच्चे बूरे श्यानिक सभी का सम्मान करना है और ऐसी पढ़ते रहना है और सबसे जरूरी और महत पूर्ण बात स्वस्त रहना है क्या रहना है स्वस्त